Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि आप futures को किस तरह से रोल ओवर कर सकते हो। देखिए, कल जो मैंने वीडियो डाला था उसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे अगर आप रोल ओवर को जानते हो तो आपको एक पोजीशन में लॉस बुक करने की कभी भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप रोल ओवर जानते हो तो इवेंचुअली आप उस पोजीशन से प्रॉफिटेबली बाहर आ सकते हो, और ये मैंने आपको ऑप्शंस के थ्रू बताया था। अब वहाँ पे आपके काफ़ी कमेंट्स आए कि futures में हम ये किस तरह से कर सकते हैं, futures को किस तरह से रोल ओवर किया जा सकता है, इस पर भी एक वीडियो बनाइए। इसीलिए आज का वीडियो मैं लेके आया हूँ जहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि futures को आप किस तरह से रोल ओवर कर सकते हो। अब देखिए, वैसे तो ये चीज़ मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, लेकिन एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ कि देखिए, अगर आप रोल ओवर के कॉन्सेप्ट को जानते हो, मैं ये चीज़ कई बार बता चुका हूँ और कई लोग इस पे नेगेटिवली भी रिएक्ट करते हैं, इस चीज़ को डिस्कार्ड करते हैं, लेकिन आप एक बात को समझिए कि आपको अगर कोई भी नई चीज़ पता लगती है तो उसको डिस्कार्ड करने से पहले आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देख लीजिए, हो सकता है वो चीज़ वर्क करती हो। अगर मैं आपको कुछ चीज़ बता रहा हूँ तो that means वो मैंने खुद ट्राई की है, तब मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए, futures को रोल ओवर करके और आप इवेंचुअली एक पोजीशन से बाहर आ सकते हो प्रॉफिटेबली। ये चीज़ मैं आज आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा, लेकिन साथ ही मैं आपको ये भी बोलता हूँ कि ये चीज़ आपको सिर्फ nifty या banknifty में ही करनी है, और मार्केट को जब आप लॉन्ग करके प्ले करते हो वहाँ पे ये मैं आपको रेकमेंड करता हूँ कि Rolling Over जो है वो मार्केट को जब आपने लॉन्ग किया है उस टाइम पे ही आपको करना चाहिए। अगर आप मार्केट को शॉर्ट करके प्ले कर रहे हो वहाँ पे ये चीज़ मैं आपको रेकमेंड नहीं कर सकता। हालांकि कर आप वहाँ भी सकते हो, लेकिन मैं वो आपको रेकमेंड नहीं करता। तो ये प्री कंडीशन है इसकी कि आप या तो nifty में ट्रेड कीजिए या banknifty में ट्रेड कीजिए, और मार्केट को अगर आप लॉन्ग करके प्ले करते हो, लॉन्ग करके प्ले करने का मतलब क्या हो गया, या तो आपने futures को बाई किया है या आपने पुट ऑप्शन को सेल किया है, और ये आपने nifty और banknifty में किया है। अगर ये आपकी पोजीशन है तो रोल ओवर करके और आप इवेंचुअली इस पोजीशन से बाहर आ सकते हो। और यही चीज़ मैं आज आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा कि कैसे आपको ये करना है। तो चलिए अब टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, मैं आपको सीधा स्क्रीन पर लेकर चलता हूं और वहां पर ये प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं। तो देखिए, ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ले आया हूं और ये है nifty का चार्ट। अब मान लीजिए आप यहाँ पे मार्केट को लॉन्ग करके प्ले करना चाहते हो, आप एक futures को बाय करते हो। अब futures को आप बाय कर रहे हो और मार्केट अगर ऊपर जाता है तब तो आपको प्रॉफिट होगा, वहां पे आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर मार्केट नीचे गिरता है तो आपको futures में लॉस होगा, और कैसे रोल ओवर करके और आप इस लॉस को हटा सकते हो, आप इवेंचुअली अपने इस ट्रेड से प्रॉफिटेबली बाहर किस तरह से आ सकते हो, ये मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आप देखिए मार्केट गिरा कहाँ पे है। अगर यहाँ पे मैं देखूँ तो यहाँ से मार्केट और शार्पली नीचे गिरा है। अगर यहाँ पे आपने futures को बाई किया होगा तो आपको अच्छा खासा लॉस हुआ होगा। तो देखिए ये डेट कौन से, मैं आपको यही दिखा देता हूँ। सिक्सटीन्थ ऑफ फेब को मार्केट ने ये हाई बनाया है और उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली नीचे गिरा है। तो अगर मैं सिक्सटीन्थ ऑफ फेब को ही एक futures को बाई करता हूँ तो आप देखिए मुझे किस तरह के लॉस हुए होंगे। तो मैं आपको लेके चलता हूँ, सिमुलेटर में ओपन कर लेता हूँ और जो डेट मैंने सेलेक्ट की है ऑप्शन सिमुलेटर को मैंने ओपन कर लिया और डेट जो मैंने सेलेक्ट की है कहाँ पे हम ट्रेड लेंगे, सिक्सटीन्थ ऑफ फेब को।
जहां मार्केट ने हाई बनाया है और उसके बाद मार्केट नीचे गिरना शुरू हो गया। तो मान लीजिए आपका व्यू है कि मार्केट यहाँ से और ऊपर जाएगा। 16 फेब को आपने जब ट्रेड लिया, अब देखिए ये तो हमने देख लिया कि मार्केट वहां से गिरा है, लेकिन लाइव मार्केट में हमें नहीं पता था कि मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगा या ऊपर जाएगा। तो मान लीजिए वहां पे मेरा व्यू था कि मार्केट यहाँ से ऊपर ही जाएगा, इस वजह से मैंने एक futures को बाई कर लिया है। तो 16 फेब को मैंने फेब का ही फ्यूचर बाई कर लिया है, एक वीक बचा है। आ, तो ट्वेंटी थर्ड फेब को एक्सपायरी थी, ये भी मैं लगा लेता हूँ। तो ये देखिए मार्केट कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, 18,100 पे, और futures जो है ये भी ऑलमोस्ट 18,100 पे ट्रेड कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे प्रीमियम पे तो ट्रेड कर रहा है, लेकिन जो प्रीमियम का मार्जिन है वो सिर्फ 20-30 पॉइंट का है। अब futures इतने कम प्रीमियम पे क्यों ट्रेड कर रहा है, इसके पीछे का रीजन क्या है, आप कमेंट करके मुझे बता सकते हो वीडियो को पॉज करके, और एक बार खुद ये जवाब दीजिए कि यहाँ पे futures का जो प्रीमियम है, ये स्पॉट को देखें तो स्पॉट के कंपेरिजन में सिर्फ 20-30 पॉइंट ही ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो ये जो प्रीमियम है ये इतना कम क्यों है? तो ये कम इसलिए है क्योंकि एक्सपायरी पास में आ गई है। जब हम एक्सपायरी को अप्रोच करते हैं तो स्पॉट और futures के जो प्राइस का डिफरेंस है वो कम होता जाता है और एक्सपायरी वाले दिन दोनों कन्वर्ज हो जाते हैं, दोनों का प्राइस सेम हो जाता है। तो क्योंकि अभी एक वीक ही बचा है, इस वजह से इन दोनों के जो प्राइस का डिफरेंस है वो इतना कम है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मैं एक futures को बाय कर लेता हूँ, क्योंकि मेरा व्यू है कि मार्केट ऊपर जाएगा, इस वजह से मैंने एक futures को बाय कर लिया है। अगले दिन अगर मैं देखूं तो मुझे यहाँ पे सात हज़ार रुपये का लॉस हो रहा है, क्योंकि मैंने आपको दिखाया कि सिक्सटीन फैब को मार्केट ने हाई बनाया और उसके बाद मार्केट तेज़ी से नीचे गिरा था, इसीलिए हमने ये एग्जाम्पल लिया है। तो मैंने यहाँ पे futures को बाय कर लिया और अगले दिन ही मेरा लॉस है सात हज़ार रुपये का हो रहा है, क्योंकि मार्केट ने नीचे जाना शुरू कर दिया। उससे अगले दिन देखते हैं, उससे अगले दिन मेरा लॉस ऑलमोस्ट सिमिलर है, सेवेंटी वन हंड्रेड रुपीज़ का मेरा लॉस है। नेक्स्ट डे देखते हैं, अगले दिन जो मेरा लॉस है वो बारह हज़ार रुपये का हो गया है, क्योंकि मार्केट नीचे जा रहा है और मैंने futures बाई किया है तो मेरा लॉस है ये बढ़ के यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का हो गया है। अगले दिन देखते हैं, ट्वेंटी सेकेंड फैब को मेरा लॉस है ये एटीन थाउजेंड रुपीज़ का हो गया है, मार्केट और नीचे गिरा है और इसी वजह से मेरा लॉस है ये बढ़ता जा रहा है। तो ट्वेंटी सेकेंड फैब हो गया है और कल यानी ट्वेंटी थर्ड फैब को और एक्सपायरी है। तो अगले दिन देखते हैं, ट्वेंटी थर्ड फैब को मेरा जो लॉस है ये ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का हो गया है। तो अगर आप ये सोच के कि मार्केट ऊपर जाएगा और आपने futures को बाय किया था सिक्सटीन फैब को, तो आपको एक वीक में ही और ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो गया। अब ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस है, ये एक भारी भरकम लॉस है। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, आपने फ्यूचर बाय किया था उसमें आपको लॉस हो चुका है और आज एक्सपायरी है। तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप अपने इस लॉस को बुक करके और निकल जाइए कि हाँ मेरा व्यू है ये गलत हो गया है, मेरा ट्रेड है वो अगेंस्ट चला गया है, मुझे लॉस हो गया, इसको आप एक्सेप्ट कीजिए और बैठ जाइए, इस लॉस को आप बुक कर लीजिए, ये एक ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन क्या है, दूसरा ऑप्शन ये है कि आप इस लॉस को बुक मत कीजिए, आप इस पोजीशन को रोल ओवर कर दीजिए, जो कि मैं आपको रेकमेंड करता हूँ।
मैं आपको हमेशा बोलता हूं, अगर आप मार्केट को लॉन्ग करके प्ले कर रहे हो nifty या banknifty में और आपको लॉस होता है तो आपको कभी भी लॉस बुक नहीं करना चाहिए। आप हमेशा अपनी पोजीशन को रोल ओवर कर दीजिए। इस लॉस को हम हटा सकते हैं रोल ओवर करके, और कैसे हटाना है यही मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आप देखिए मुझे ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो गया है। तो यहाँ पे अब मैं रोल ओवर करूंगा और मैं एक और विंडो ओपन कर लेता हूँ। तो ये मैंने एक और विंडो ओपन कर ली है और डेट क्या है यहाँ पे ट्वेंटी थर्ड फैब। तो मैं क्या करूंगा, ये जो फैब का फ्यूचर है इसको मार्च में रोल ओवर कर दूंगा। ये आपको किस तरह से करना है, मैं ऑप्शन सिमुलेटर को ओपन कर लेता हूँ। ट्वेंटी थर्ड फैब को मैं ट्रेड लूँगा। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी थर्ड फैब को जब यहाँ पे एक्सपायरी हुई है तो यहाँ जो मैंने फ्यूचर बाय कर रखा था फैब सीरीज़ का, उसको मैं रोल ओवर कर रहा हूँ मार्च की सीरीज़ में। तो ट्वेंटी थर्ड फैब को मैं ट्रेड लूँगा और, अ, एक्सपायरी कब की होगी, मार्च की, थर्टियथ मार्च। ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को एक्सपायरी थी, शायद उस दिन थर्सडे को छुट्टी रही होगी, तो एक्सपायरी जो थी वो ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को थी। तो यहाँ पे आप देखिए मैं क्या करूँगा, मैं इस futures को यहाँ पे बाई कर लूँगा। ये मैंने रोल ओवर कर दिया है। यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे एक्सपायरी हो चुकी है, दैट मीन्स ये मुझे लॉस हो चुका है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे क्योंकि ये लॉस मुझे हो गया है तो इसको मैं बुक नहीं कर रहा हूँ। अब बुक कर, यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना, मैंने पिछली वीडियो में भी आपको यही बताया था कि देखिए यहाँ से एग्जिट होगी, यहाँ से आप ऑटो स्क्वायर ऑफ हो जाओगे, या तो आप एग्जिट कर लो या साढ़े तीन बजे और ऑटो स्क्वायर ऑफ आप हो जाओगे। ये लॉस है, ये आपका ऑटोमेटिकली बुक हो गया है। लेकिन वो लॉस बुक तब होगा जब आप कोई नई पोजीशन क्रिएट नहीं करते हो। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये जो लॉस आपको हो गया है इसको आपने बुक नहीं किया है। वैसे टेक्निकली आप देखोगे तो यहाँ पे इस लॉस को बुक करके आपने एक नई पोजीशन बनाई है, लेकिन रोल ओवर का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे जो लॉस हुआ है सेम पोजीशन मैंने अगले मंथ में ले ली है, इस वजह से इसको लॉस बुक करना नहीं बोलते हैं, इसको रोल ओवर बोलते हैं। पिछले वीडियो में मैंने बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है, आप वो वीडियो देख सकते हो अगर आपने वो नहीं देखा है तो। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, मुझे ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो रहा था और इसी वजह से मैंने यहाँ पे इसको रोल ओवर कर दिया है। मैंने एक मार्च का futures बाय कर लिया है। अब यहाँ पे एक एक दिन करके आगे चलते हैं। अगले दिन यहाँ पे आप देखिए मुझे सेवेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है क्योंकि मार्केट ऊपर गया है। और उसके बाद उससे अगले दिन आप देखिए मुझे थर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ का लॉस हो रहा है। उससे नेक्स्ट डे मेरा जो लॉस है ये ऑलमोस्ट वन थाउजेंड रुपीज़ का है। अगर आगे चलते हैं तो जो लॉस है ये तीन हज़ार रुपये का है। एंड ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज़ का लॉस है मेरा सेकेंड मार्च को। और थर्ड मार्च को मेरा जो लॉस है ये एक हज़ार रुपये का है। उसके बाद आप छः मार्च को देखिए, जो मेरा प्रॉफिट है ये तेरह हज़ार रुपये का है क्योंकि मार्केट ऊपर गया है और मैंने futures को बाई कर रखा है। लेकिन यहाँ पे जो तेरह हज़ार रुपये का आपको प्रॉफिट हो रहा है, जो थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट है, ये देख के बहुत खुश नहीं होना है। ये असल में आपका जो लॉस हुआ है, यहाँ पे ऑलरेडी आपका ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो रखा है, तो उसी के लिए कंपनसेट कर रहा है। अब आप ये मानिए कि ये जो तेरह हज़ार रुपये का प्रॉफिट है ये आपका एक्चुअल प्रॉफिट नहीं है, ये आपका जो लॉस है ये कम हो रहा है क्योंकि आपने पोजीशन को रोल ओवर किया है।
तो और आगे अगर हम चलें तो एट्थ मार्च को आप देखिए आपका प्रॉफिट है ये छः हज़ार रुपये का है। अगले दिन आपका प्रॉफिट है ये ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का है। देन आपका लॉस है ये फाइव थाउजेंड रुपीज़ का है। तो पूरे मंथ आपको ये ट्रेड लेके चलना है। मैं आपको दिखा देता हूँ डायरेक्ट कि ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को आपका प्रॉफिट या लॉस कितना होगा। सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ का आपको लॉस है फोर्टीन मार्च को, देन फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस है, देन ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो गया। सिक्सटीन ऑफ मार्च को आपका जो लॉस है ये ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का हो गया है। अब आप देखिए आपको जो ओरिजिनल ट्रेड था उसमें ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का लॉस था, क्योंकि यहाँ पे लॉस था इस वजह से आपने पोजीशन को रोल ओवर किया और अगले मंथ में आपने इस पोजीशन को शिफ्ट कर दिया, रोल ओवर कर दिया। और जहाँ पे आपने रोल ओवर किया है यहाँ पे अगेन आपको ऑलमोस्ट ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो रहा है। मतलब रोल ओवर की हुई पोजीशन में भी आपको लॉस हो रहा है। इसीलिए मैंने ये मंथ चूज़ किया क्योंकि टफ मंथ था। देन आपका लॉस है ये नाइनटीन थाउजेंड रुपीज़ का है। मैं आपको एकदम लास्ट में लेके चलता हूँ। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को देखते हैं मेरा लॉस कितना है। तो आप देखिए ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च जिस दिन एक्सपायरी है उस दिन मेरा लॉस है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का। मतलब मैंने रोल ओवर किया उस मंथ में भी मुझे लॉस हो गया। मेरा जो ओरिजिनल ट्रेड था उसमें मेरा लॉस है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का और मैंने अब इसको रोल ओवर करके और अगले मंथ में लेके गया कि मार्केट रिवर्स होगा तो मुझे प्रॉफिट होगा, लेकिन अगले मंथ भी मार्केट गिरता ही रहा और यहाँ पे आपका लॉस है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का हो गया। अब बैक टू बैक दो मंथ में आपको लॉस हो गया है। ओरिजिनल ट्रेड जो आपने लिया था उसमें आपका लॉस था, क्योंकि वहां पे लॉस था इस वजह से आपने उसको बुक ना करके और अगले मंथ में रोल ओवर कर दिया, और अगले मंथ में जो आपने रोल ओवर किया वहां पे भी आपको ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो गया। तो देखिए रोल ओवर की एक प्रॉपर्टी है कि आपको तब तक करते जाना है जब तक आप प्रॉफिटेबल नहीं होते। अब ये कितना भी लंबा पीरियड हो सकता है। तो मैंने पहले यहाँ पे ट्रेड लिया, इसको रोल ओवर किया, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस यहाँ पे हो गया। देन ये जो रोल ओवर करके नई पोजीशन बनाई इसमें भी ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस है। तो दो मंथ में और मेरा लॉस है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का हो गया है। तो यहाँ पे अब मैं क्या करूँगा, अगेन मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं इस लॉस को बुक कर लूँ या मैं इसको रोल ओवर कर दूँ। तो क्योंकि मैं रोल ओवर करके और इस लॉस को हटा सकता हूं तो इससे आपको डरने की या घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप रोल ओवर करके और इस पोजीशन से प्रॉफिटेबली बाहर आ सकते हो। हाँ, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ज़रूर लग सकता है। तो यहाँ पे मेरा लॉस है ये फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का है, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का इस मंथ में, और ओरिजिनल जो मंथ था उसमें ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं एक और विंडो ओपन कर लेता हूं और वहां पे मैं क्या करूंगा, जो मार्च का फ्यूचर्स था इसको रोल ओवर कर दूंगा अप्रैल फ्यूचर्स में। तो देखिए वो भी मैं आपको दिखाता हूं। तो ये मैंने नई विंडो ओपन कर ली है और यहाँ पे मैं क्या करूंगा, ऑप्शन सिमुलेटर को मैं ओपन कर लेता हूं और मैं क्या करूंगा, देखिए मार्च मंथ में मेरा लॉस कितना है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का और डेट कितनी है ट्वेंटी नाइन्थ मार्च। तो मैं क्या करूँगा, ट्वेंटी नाइन मार्च को ये ट्रेड दोबारा से लूँगा, ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को।
अप्रैल सीरीज़ का ये ट्रेड ले रहा हूँ मैं। क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। ट्वेंटी सेवन्थ अप्रैल की एक्सपायरी है, तो उस दिन का ही मैंने ट्रेड लिया है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, जो मार्च का मेरा फ्यूचर्स था जो मैंने रोल ओवर किया था, देखिए ओरिजिनल ट्रेड कब का था, फैब फैब सीरीज़ का मैंने ट्रेड लिया, उसमें मुझे ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हुआ। इस वजह से मैंने फैब वाली सीरीज़ का फ्यूचर और मार्च में रोल ओवर कर दिया। ये आप देखिए, जब मार्च में रोल ओवर किया तो वहाँ पे भी मुझे लॉस हो गया ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का। तो अब मैं क्या करूँगा, मार्च वाला फ्यूचर और अप्रैल की सीरीज़ में रोल ओवर कर दूंगा और वही मैं यहाँ पे करूँगा। मैं क्या करूँगा, एक फ्यूचर्स को बाई कर लूँगा अप्रैल की सीरीज़ में। ट्वेंटी सेवन्थ अप्रैल की जो एक्सपायरी है उसका फ्यूचर मैंने यहाँ पे बाई कर लिया है। तो ऑलरेडी दो मंथ में मैं लॉस बुक कर चुका हूँ, एक में ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का, एक में ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का। तो जो टोटल लॉस है वो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का मैं अभी तक बुक कर चुका हूँ। लेकिन मैं पोजीशन को रोल ओवर करते जा रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि इवेंचुअली जब मार्केट वापस ऊपर आएगा तो ये सारा लॉस है ये गायब हो जाएगा। तो ये जो लॉस है ये नोशनल लॉस है, इसको मैं बुक नहीं कर रहा हूँ, मैं रोल ओवर कर करके और अपनी पोजीशन को मैनेज करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप देखिए, अब एक एक दिन करके आगे चलते हैं। अगले दिन आपका प्रॉफिट है सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ का है थर्टी फर्स्ट मार्च को। तीन अप्रैल को आपका जो प्रॉफिट है ये ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज़ का है। फिफ्थ मार्च को आपका जो प्रॉफिट है ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का है। सिक्स्थ को आपका जो प्रॉफिट है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का है। अब आप देखिए आपको ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन यह आपका प्रॉफिट नहीं है, यह आपका लॉस है वो कम हो रहा है, क्योंकि पिछले जो दो मंथ है उसमें आप फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का लॉस ले चुके हो। तो आपका जो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का लॉस है वो कम हो गया है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ से। अब आपका जो लॉस है ये सिर्फ ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का रह गया है। अगले दिन देखते हैं। अगले दिन आपका जो प्रॉफिट है थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ का है, मतलब ये मंथ बुलिश रहा होगा, अप्रैल में मार्केट ऊपर गया है। थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का आपको प्रॉफिट हो रहा है इलेवंथ ऑफ मार्च को, सॉरी अप्रैल को। ट्वेल्थ अप्रैल को आपका प्रॉफिट है थर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का है। इस वजह से रोल ओवर करने से, और आप, मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि रोल ओवर आप ज़रूर कर लीजिए अगर आपकी पोजीशन है वो लॉस में है और आप nifty या banknifty को लॉन्ग करके प्ले कर रहे हो, तो वहाँ पे लॉस बुक करने से बेटर है कि आप उस पोजीशन को रोल ओवर कर दीजिए, क्योंकि आपको टाइम ज़रूर लग सकता है लेकिन इवेंचुअली आप प्रॉफिट में बाहर निकल जाओगे। ये पक्की बात है, क्योंकि nifty और banknifty है वो इवेंचुअली आने ऊपर ही हैं, वो एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए नीचे नहीं रह सकते। जैसे स्टॉक होते हैं, एक स्टॉक अगर गिर गया, कोई स्टॉक है मान लीजिए वन हंड्रेड रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है और वो अब गिर के और पाँच रुपये पे आ गया है, तो अब कोई गारंटी नहीं है कि वो वापस ऊपर आएगा। तो स्टॉक स्पेसिफिक मैं आपको रिकमेंड नहीं करता हूँ, लेकिन हाँ अगर आप इंडेक्स में ट्रेड करते हो तो इंडेक्स को आप लॉन्ग करके प्ले कर सकते हो और वहाँ पे अगर आपको लॉस होता है तो आप बुक मत कीजिए, आप रोल ओवर कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए मेरा जो प्रॉफिट है फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ का है।
अगले दिन मेरा प्रॉफिट है थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का है, then thirty eight thousand rupees का प्रॉफिट हो रहा है मुझे, थर्टी थ्री थाउजेंड, मतलब मार्केट थोड़ा सा नीचे आ रहा है वापस। अब जो मेरा प्रॉफिट है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का है ट्वेंटी अप्रैल को। अगले दिन मेरा प्रॉफिट है थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का है और ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को मेरा प्रॉफिट है थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ का। और एक्सपायरी कब है? ट्वेंटी सेवन्थ अप्रैल को। तो एक्सपायरी वाले दिन मैं डायरेक्ट देखता हूँ मेरा प्रॉफिट कितना होता है। ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अप्रैल को मेरा जो प्रॉफिट है ये है चालीस हज़ार पाँच सौ, forty thousand five hundred rupees का मुझे प्रॉफिट हो रहा है। अब ये जो आपको प्रॉफिट हो रहा है ये आपका प्रॉफिट नहीं है, ये आपका लॉस कम हो रहा है। याद रखिए पिछले जो दो मंथ हैं, इस मंथ में आपने ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस बुक किया है और इस मंथ में आपने ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस बुक किया है। टोटल आपने फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का लॉस बुक कर रखा है और इस मंथ में यहाँ पे जब आपने रोल ओवर किया तो यहाँ पे आपको फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ है। मतलब अब आपका जो मैक्स लॉस है वो सिर्फ ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का है। तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे, क्योंकि ट्वेंटी सेवन्थ अप्रैल आज एक्सपायरी है, तो यहाँ पे ये प्रॉफिट बुक करके और इस पोजीशन को रोल ओवर कर दूंगा मई सीरीज़ में। मैंने आपको बोला ना, इसीलिए मैंने ये मंथ चूज़ किया है, क्योंकि रोल ओवर सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ नेक्स्ट मंथ में ही आप रोल ओवर कर सकते हो। Roll over extended period of time के लिए हो सकता है, तीन चार पाँच छः महीने कितना भी टाइम लग सकता है। जब तक आपकी पोजीशन प्रॉफिटेबल नहीं होती आपको रोल ओवर करते जाना है। मैंने आपको बता दिया रोल ओवर की यही प्रॉपर्टी है कि रोल ओवर आपको तब तक करते जाना है जब तक आपकी पोजीशन प्रॉफिटेबल नहीं होती और इवेंचुअली आप प्रॉफिटेबली ही यहाँ से बाहर निकलोगे। तो मैं क्या करूंगा, एक और विंडो ओपन कर लेता हूं और अप्रैल की सीरीज का ये जो फ्यूचर्स है इसको मैं मई में अब रोल ओवर कर दूंगा। तो मैं एक और विंडो ओपन कर लेता हूं। तो ये मैंने नई विंडो ओपन कर ली है और यहाँ पे मैं ऑप्शन सिमुलेटर को ओपन कर लेता हूँ और ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अप्रैल को मैं डेट लगा देता हूँ, क्योंकि उस दिन मैं ये फ्यूचर्स है इसको रोल ओवर कर रहा हूँ मई की सीरीज़ में। तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, मैं यहाँ पे इस फ्यूचर्स को बाय कर लूँगा। तो अब आप देखिए मैंने क्या किया, यहाँ पे जो अप्रैल की सीरीज़ का मैंने फ्यूचर्स बाय कर रखा था इसको रोल ओवर करके और मैंने अब मई का फ्यूचर बाय कर लिया है। तो आप देखिए ये फोर्थ मंथ है जिसमें मैं जा रहा हूँ। मैंने शुरू कहाँ किया था, मैंने शुरू किया था फैब में। फैब के फ्यूचर्स में मुझे लॉस हुआ, इस वजह से मैंने उसको रोल ओवर कर दिया मार्च के फ्यूचर्स में और यहाँ पे मेरा जो लॉस है ये ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का है। फैब में लॉस था ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का था, मार्च में जो लॉस है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का है। क्योंकि यहाँ पे भी लॉस हो गया था इस वजह से मैंने मार्च के फ्यूचर को रोल ओवर कर दिया अप्रैल में और अप्रैल में मेरा जो प्रॉफिट था वो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का था। और उसके बाद मैंने क्या किया, क्योंकि ये जो प्रॉफिट है इसने कंपनसेट तो किया है लेकिन पूरा लॉस अभी मेरा नहीं हटा है, अभी भी मुझे ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का लॉस है। तो इस वजह से मैंने क्या किया, जो अप्रैल का फ्यूचर्स था उसको मैंने मई के फ्यूचर्स में रोल ओवर कर दिया और ये आप देखिए ये मेरा ट्रेड है। अब मैं क्या करूंगा, एक एक दिन करके आगे चलते हैं। तो मैं आपको ट्वेंटी फिफ्थ मई पे लेके चलता हूँ, देखते हैं। सेकेंड मई को मुझे प्रॉफिट हो रहा है नाइनटीन थाउजेंड रुपीज़ का।
फिफ्थ मई को जो मेरा प्रॉफिट है ये है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का, देन नाइनटीन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है मुझे। नाइन्थ ऑफ मे को मेरा जो प्रॉफिट है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का है और यहाँ पे आप देखिए मेरा जो पूरा लॉस था वो हट चुका है। नाइन्थ ऑफ मे को अब इस ट्रेड में से मैं नो प्रॉफिट नो लॉस के साथ बाहर आ सकता हूँ। मेरा ट्रेड मेरे अगेंस्ट जा चुका था, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का लॉस यहाँ पे बुक किया, ट्वेंटी सेवन का यहाँ पे बुक किया, टोटल फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का लॉस बुक किया। उसके बाद अगले मंथ में मुझे फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ, मतलब फिफ्टी सिक्स में से फोर्टी थाउजेंड मैंने रिकवर कर लिए, अब ट्वेंटी सिक्स बचे। और मई के मंथ में नाइन्थ ऑफ मे को मेरा प्रॉफिट है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का है, मतलब जितना मुझे लॉस हुआ था शुरू के दो मंथ में वो सारा मैंने रिकवर कर लिया है। अब मैं नो प्रॉफिट नो लॉस के साथ यहाँ पे निकल सकता हूँ, आप चाहो तो इसको आगे भी लेके जा सकते हो। लेकिन देखिए रोल ओवर की भी एक कॉस्ट होती है। रोल ओवर जब आप करते हो तो उसकी कॉस्ट क्या है इस पर भी आपको ध्यान देना है। रोल ओवर करने का मतलब क्या हो रहा है, रोल ओवर आप तब करोगे जब आपका ट्रेड है वो आपके अगेंस्ट जा चुका है। अगर आपको प्रॉफिट हुआ होता, यहाँ पे इस केस में अगर फेब मंथ में मुझे प्रॉफिट हो जाता तो मैं अप्रैल मई तक बैठता ही नहीं, अप्रैल मई तक मेरा पैसा फंस रहा है। देखिए रोल ओवर जब आप करते हो दैट मीन्स आपका पैसा है वो फंस रहा है और वो आपको कुछ कमा के नहीं दे रहा है, वो आपका पैसा फंसा है सिर्फ लॉस रिकवरी में। तो यहाँ पे आपको कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा है, यहाँ पे आपका जो लॉस था वही रिकवर हो रहा है। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। इवेंचुअली आप नो प्रॉफिट नो लॉस या प्रॉफिट के साथ बाहर आ सकते हो, लेकिन साथ में ये चीज़ भी आप याद रखिए कि उस दौरान आपका पैसा है वो बुक हो रखा है, आपका पैसा है वो कहीं पे इंगेज है, उसको आप यूज़ नहीं कर सकते। तो आपकी जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है वो आप ज़रूर ध्यान में रखिए कि मैं रोल ओवर कर रहा हूँ तो मेरा पैसा भी इतने मंथ के लिए फंस रहा है। अब वो पैसा आपका दो महीने के लिए भी फंस सकता है, तीन महीने के लिए भी फंस सकता है, छः महीने के लिए भी फंस सकता है। तो वो आपको डिसाइड करना है। ये मैंने एग्जाम्पल इसीलिए लिया क्योंकि यहाँ पे चार मंथ लगे, आपने जो पैसा लगाया वो चार महीने तक ब्लॉक रहा। अब चार महीने आपका पैसा ब्लॉक भी रहा और इवेंचुअली आप नो प्रॉफिट नो लॉस के साथ बाहर आए हो, तो मतलब चार महीने तक उस पैसे पे आपको किसी तरह का कोई रिटर्न नहीं मिला है, आपको ना प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ। तो एब्सोल्यूट टर्म्स में अगर आप देखोगे तो आपको ना प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ, लेकिन वैसे अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे लॉस हुआ है। लॉस किस चीज़ का हुआ है, जो बेसिक इंटरेस्ट रेट है उसको भी अगर आप लेके चलो तो आपको चार महीने का लॉस हुआ है, चार महीने की आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है वो आपकी यहाँ पे लगी है। आपका जो पैसा ब्लॉक हुआ है उस पर चार मंथ तक आपको कोई भी रिटर्न नहीं मिला है और यही आपका लॉस है। तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आपको ज़रूर ध्यान में रखनी है कि यहाँ पे जो मेरा पैसा ब्लॉक हो रहा है क्या मैं इसको इससे बेटर जगह पे लगा के और बेटर रिटर्न जनरेट कर सकता हूँ या यहीं पे लगाना ठीक है। तो देखिए अगर आप रोल ओवर करते हो आपको कभी भी लॉस हो जाता है तो मैं आपको यही रेकमेंड करूंगा कि वो लॉस आप बुक मत कीजिए, आप पोजीशन को रोल ओवर कर दीजिए। रोल ओवर करके आप eventually no profit no loss के साथ बाहर आ सकते हो या प्रॉफिटेबली बाहर आ सकते हो। लेकिन हाँ, वहां पे कितना टाइम लग सकता है ये कोई नहीं बता सकता, लेकिन प्रॉफिटेबली आप ज़रूर वहां से बाहर आ सकते हो। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है वो आपको नहीं भूलनी है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आप हमेशा दिमाग में रखिए कि ये जो मेरा पैसा है ये इतने मंथ के लिए ब्लॉक हो रहा है, मुझे यहाँ पे रोल ओवर करना चाहिए या नहीं, या कोई और नई चीज़ मेरे को देखनी चाहिए। तो इस तरह से आप रोल ओवर कर सकते हो। और अगर आपको रोल ओवर का कॉन्सेप्ट पता है तो आपको कभी भी लॉस बुक करने की ज़रूरत नहीं है, आप इवेंचुअली अपनी पोजीशन से प्रॉफिटेबली बाहर आ सकते हो। और कहाँ पे ये आपको करना है, nifty और banknifty को जब आप लॉन्ग करके प्ले करते हो, मतलब या तो आपने पुट ऑप्शन सेल कर रखा है या आपने फ्यूचर बाई कर रखा है, ये दो सिनेरियोज में रोल ओवर है वो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। मैंने आपको बता दिया है कि आप ऑप्शंस को किस तरह से रोल ओवर कर सकते हो और आज मैंने आपको ये भी बता दिया कि फ्यूचर्स को आप किस तरह से रोल ओवर कर सकते हो। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.